Preity Zinta ने बताया virat kohli की वो कौन सी बात है जो उन्हें बेहद पसंद है। वहीं एक फैन ने preity zinta से जब rohit sharma की तारीफ सिर्फ एक शब्द में करने को कहा तो एक्ट्रेस ने इस पर क्या जवाब दिया, बताएंगे आपको इस वीडियो में। बने रहे इस वीडियो के साथ आखिरी तक। इन दिनों preity zinta lahore 1947 की शूटिंग में व्यस्त है और वक्त निकालकर वो सोशल मीडिया पर अपने फैन से जुड़ी। इस दौरान प्रीति ने विराट के अग्रेशन और rohit sharma के टैलेंट की जमकर तारीफ की। lahore 1947 की शूटिंग में जुटी preity zinta ने सोशल मीडिया पर फैंस के साथ सवाल जवाब में हिस्सा लिया। उन्होंने क्रिकेटर virat kohli के अग्रेशन के साथ rohit sharma के टैलेंट की भी दिल खोलकर बात की। बता दें कि उनकी अपकमिंग फिल्म lahore 1947 देश के बंटवारे के दौरान की कहानी है, जिसमें वो सनी देओल के साथ नजर आएंगी। अपने बिजी शेड्यूल से वक्त निकालकर प्रीति इंडियन प्रीमियर लीग 2024 में अपनी टीम को सपोर्ट करने के लिए अक्सर क्रिकेट मैचों में शामिल होती दिखाई देती। फैन से बात करते हुए प्रीति ने उनके सवालों के जवाब दिए जो virat kohli को लेकर थे। एक फैन ने एक्स पर preity zinta से पूछा, virat kohli सर के बारे में कुछ बताइए, जिस पर प्रीति ने उनकी तारीफ करते हुए कहा कि मुझे उनका ऑन फील्ड एग्रेशन और जीतने को लेकर उनकी दृढ़ता काफी पसंद है। जिस तरह से वो अपने परिवार और डांस मूव से प्यार करते हैं वो भी मुझे बहुत पसंद है। उन्होंने आगे कहा, जब वो पहली बार आईपीएल में आए थे तो मैंने उनके बहुत सारे डांस मूव्स देखे थे। उनसे किसी के क्रिकेटर और हिटमैन rohit sharma के बारे में भी पूछा। इस पर preity zinta ने तुरंत ही रिएक्ट किया और जवाब देते हुए कहा, वो टैलेंट का एक पावर हाउस है। बता दें कि पंजाब किंग्स का जब भी आरसीबी के साथ मुकाबला होता है तो प्रीति विराट से मुलाकात जरूर करती है। दोनों के बीच काफी अच्छी दोस्ती है। सोशल मीडिया मंच पर अपनी टीम को लेकर रिएक्ट करते हुए प्रीति ने क्या लिखा, चलिए वो बताते हैं। उन्होंने अपनी टीम को लेकर कहा कि मैं बहुत खुश नहीं हूँ, हमने आखिरी गेंद पर 4 गेम गंवाए, हमने अपने कप्तान को चोट के कारण खो दिया। कुछ गेम शानदार थे और कुछ उतने अच्छे नहीं थे। हम भविष्य में तभी अच्छा प्रदर्शन करेंगे जब हम अपने घरेलू मैच जीतेंगे। हमारे प्रशंसकों का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने हमेशा हमारा साथ दिया। क्रिकेट की बात करें और परफॉर्मेंस की बात करें तो पंजाब किंग्स ने टूर्नामेंट में अब तक खेले गए 11 में से 4 मैचों में जीत हासिल की और वो अंक तालिका में 8वें नंबर पर मौजूद है। पीबीकेएस को अपने कई करीबी मैच गंवाने पड़े। पंजाब की टीम अब अपना अगला मैच आरसीबी के विरुद्ध ही खेलेगी, जो कि 9 मई को खेला जाना है। दूसरी तरफ virat kohli की टीम आरसीबी की बात करें तो उनका प्रदर्शन काफी हद तक पंजाब किंग्स की तरह ही रहा है। हालांकि उसने अपने पिछले 3 मैचों को लगातार जीतकर वापसी जरूर की है, लेकिन आरसीबी के प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के चांस ना के बराबर ही। अब देखने वाली बात होगी कि क्या आरसीबी अपनी जीत की लय को बरकरार रख पाएगी या नहीं। बात करें preity zinta की तो preity zinta अभिनय की दुनिया में वापसी करने वाली है। जिंटा आखिरी बार बड़े पर्दे पर 2013 में फिल्म इश्क इन पेरिस में नजर आई थी। अपने करियर में उन्होंने कई बड़ी फिल्में दी हैं, जैसे कल हो ना हो, वीर ज़ारा, दिल चाहता है, कोई मिल गया, लक्ष्य। वो इन सभी फिल्मों में शामिल रही, जो कि एक सुपर डुपर हिट फिल्म रही। preity zinta लंबे समय बाद अभिनय की दुनिया में वापसी करने जा रही। preity zinta ने virat kohli और rohit sharma के ऊपर ये जो बयान दिया है उसको लेकर आपके क्या व्यूज है हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और ऐसे ही क्रिकेट से रिलेटेड वीडियो को देखने के लिए बने रहिए Cricket Kesari पर।